Hey guys, welcome back to our channel. This is Umesh Bhardwaj once again with all of you. दोस्तों आज की वीडियो में सॉल्यूशन करने वाले हैं टीजीटी कंप्यूटर साइंस फर्स्ट अगस्त में जो एग्जामिनेशन हुआ उसका, और ट्रिकी सॉल्यूशन एग्जाम हॉल वाला सॉल्यूशन एकदम। इससे पहले भी वीडियोस में प्रोवाइड करा चुका हूँ रिसेंट एग्जामिनेशन के सॉल्यूशन की, वो भी देख लेना, नहीं देखी है तो, वरना ये तो आप कंटिन्यू कर ही लेना। क्वेश्चन नंबर एक है हमारे सामने, what is the value of given expression. हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू बतानी है। सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन है, और जैसे ही मैंने यहाँ पर ये 15 इंटू फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन देखा, यानी कि 15 का क्यूब बन रहा है ये, तो मुझे समझ में आता है ये आइडेंटिटी बेस्ड क्वेश्चन पर रहेगा। ये है 15 का क्यूब, उसके बाद ये चौंसठ है चार का क्यूब, चार चौक सोलह चौके चौंसठ, उसके बाद ये थ्री ए बी की वैल्यू है, three A B into A plus B की वैल्यू। कहाँ से पता चलता है कि भैया ये तो आ गया पंद्रह, यानी कि ए की वैल्यू फिफ्टीन आप कह सकते हो, बी की वैल्यू आप क्या कह सकते हो, चार कह सकते हो। ये थ्री ए बी यानी कि पंद्रह गुना चार आप करोगे, ए इंटू बी साठ बन गया, तो थ्री ए बी की वैल्यू इतनी हो गई। ये क्या है, ए प्लस बी की वैल्यू। इसका मतलब सीधा सीधा ये आपका बन रहा है ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला। ए प्लस बी आपका कितना आ गया, पंद्रह और चार उन्नीस का क्यूब। उन्नीस का क्यूब अगर आपको याद है तो डायरेक्ट आप आंसर भी लगा सकते हो, और अगर नहीं याद है तो आंसर आपको निकालना पड़ेगा कैसे। उन्नीस का क्यूब स्क्वायर कितना होता है, तीन सौ इकसठ, गुना में उन्नीस करोगे, उन्नीस से कम उन्नीस का नौ का हासिल लगा एक, उन्नीस का एक सौ चौदह और पंद्रह का पाँच हासिल ग्यारह, उन्नीस तिया, उन्नीस तिया सत्तावन और आपका ग्यारह यानी कि सिक्सटी एट, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यही आंसर आपको निकालना था और आ गया है सामने। इसी आपकी कैलकुलेशन सिर्फ इतनी थी, बाकी की ये कंप्लीट कैलकुलेशन आपकी सिर्फ और सिर्फ दिमाग में होनी चाहिए, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। ठीक है, तभी आप इनको एक्यूरेटली अटेम्प्ट कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो में क्या बोला गया है भाई कि ये हमें एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है जिसमें बोला है forty two A plus forty two B is equal to six seven two, छः सौ बहत्तर। आपको एक बात बताइए, और हमसे पूछा गया है एवरेज पूछी है ए एंड बी की। ए एंड बी की एवरेज का मतलब हमसे क्या पूछा है, A plus B divided by two. हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। ठीक रही बात, तो यहाँ से मैं फोर्टी टू कॉमन ले सकता हूँ। फोर्टी टू मैंने जैसे ही कॉमन लिया मुझे मिला A plus B is equal to six seven two, यही वैल्यू मुझे मिली। अब इस फोर्टी टू इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। और ए प्लस बी मुझे यहाँ पर मिल चुका है, लेकिन मुझे A plus B by two निकालना है, तो मैं इधर भी टू से डिवाइड कर दूंगा और इधर भी टू से डिवाइड कर दूंगा। इसका मतलब यहाँ से ये फोर्टी टू तो कट गया क्योंकि ये मैं इधर शिफ्ट कर चुका हूँ। अब आपको सिर्फ और सिर्फ ये सॉल्व करना है और आपका आंसर आपके सामने होगा। दो से कर लोगे तो सही रहेगा, ठीक है, या फिर नॉर्मली आप देख लीजिए कैसे भी कर सकते हो। दो तिया छः, दो तिया छः और दो छः बारह, तीन सौ छत्तीस तो ये आ गया। उसके बाद आप छः से कर सकते हो, छः सत्ता बयालीस और छः पंजा तीस, छः छः छत्तीस। सात से करोगे सत्तू अठा छप्पन पर चला जाएगा। ये रहा ऑप्शन नंबर ए आपके सामने, आठ ही यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, ये देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर ए। सिर्फ इतना ही सॉल्यूशन था, आपको अपना दिमाग थोड़ा सा एक।
क्वेश्चन नंबर तीन है मेंसुरेशन से, और अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है, तरीके से करने के वाला चीज़ है। बोला है perimeter of rectangle, perimeter of rectangle क्या होता है भाई, twice of L plus B, ठीक है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, जो कि दिया गया है किसके बराबर, वन वन जीरो के बराबर। बोला है difference between length and breadth, इसका मतलब भाई लेंथ अगर, अ, मान, मान लेता हूँ एल है तो ब्रेड्थ हमारी कितनी हो सकती है, एल माइनस फाइव हो सकती है, ओके, या एल प्लस फाइव हो सकती है। पाँच का डिफरेंस है कुल मिलाकर, लेकिन लेंथ क्योंकि बड़ी होती है ब्रेड्थ कम होती है, इसलिए मैं लेंथ ब्रेड्थ को एल माइनस फाइव करके चलता हूँ। मान लेता हूँ कि ये टू ट्वाइस है, ये एल प्लस ब्रेड्थ को मैंने क्या माना, एल माइनस फाइव, क्योंकि पाँच का डिफरेंस क्रिएट करना था, वन वन जीरो। दो से मैं यहाँ पर कट करूँगा ये फिफ्टी फाइव बन जाएगा, इस फाइव को इधर लाकर ऐड करूँगा सिक्सटी बन जाएगा, ये टू एल बन जाएगा, और टू से मैं सिक्सटी को कट करूँगा थर्टी बन जाएगा, एल की वैल्यू मेरे पास आ गई तीस, ठीक है। एल की वैल्यू अगर थर्टी है तो ब्रेड्थ की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, ट्वेंटी फाइव। इतनी बात I hope आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि मैंने पाँच का डिफरेंस क्रिएट किया है, एल माइनस फाइव हमारी ब्रेड्थ है। इतनी चीज़ अगर क्लियर हो गई है तो मैं इसको क्लियर करता हूँ और आगे का क्वेश्चन सोल्व करता हूँ। देखिए, if the area of rectangle is equal to area of equilateral triangle, area of rectangle बोले तो लेंथ इनटू ब्रेड्थ, लेंथ मेरी आई थी तीस और ब्रेड्थ मेरी मिली थी हमें पच्चीस, और ये बराबर दिया हुआ है इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया जो कि root three by four A square होता है। ठीक रही बात। अब यहाँ से आप सीधा सीधा देख सकते हो ये चार इधर आकर मल्टीप्लाई होगा, इस चार को मैं इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, हो गया जी। इस रूट थ्री को मैं यहाँ से कट करके डिनोमिनेटर में ले आता हूँ, ए स्क्वायर की वैल्यू मुझे मिली। अब मुझे क्योंकि ये स्क्वायर भी यहाँ से हटाना है क्योंकि मुझे साइड निकालनी है, साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल बताना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि मुझे इनका रूट करना पड़ेगा। तो ये पचू पचा पच्चीस पाँच आ गया यहाँ से, तो इसका रूट करूँगा तो दो मिल जा, मिल जाएगा, पाँच दूनी दस। जैसे ही आपको ये इतना दस वाली चीज़ हो जाए ना तो आप डायरेक्ट आंसर लगाओ, क्योंकि आपको दस यहाँ पे अलग से नज़र आ रहा है। अब बोलोगे जो नहीं हमें तो प्रॉपर सोल्व करना है, हमें तो आगे की चीज़ भी चाहिए, तो वो भी सुन लीजिए कि कहाँ से आएगी। इस थर्टी को अगर आप ब्रेक करते हो तो आप लिख सकते हो इसको दस गुना रूट तीन गुना रूट तीन, एक डिनोमिनेटर में रूट तीन है, इसको आप कट कर सकते हो यहाँ से। उसके बाद हमें मिली सिर्फ रूट थ्री, और रूट थ्री हमें सिर्फ इस वैल्यू से मिली है। जब हम ये स्क्वायर वाली चीज़ भी हटाएंगे, कहने का मतलब तीन की पावर एक बटा दो तो हमें अपनी इक्वेशन से मिल गया। जब ये वाला रूट हमें स्क्वायर की जगह वापस से ऐसे करेंगे तो कहने का मतलब एक वन बाय टू हमें और लगाना पड़ेगा। कितनी वैल्यू हो गई, वन बाय फोर वैल्यू हो गई, ये वन बाय फोर आ गया क्योंकि यहाँ पर दस था, ठीक है, और इसकी कंप्लीट वैल्यू थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई होगी तो ये आपका तीन सौ बन जाएगा। I hope आपको चीज़ समझ में आई होगी, अदरवाइज सोल्यूशन मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आप सिर्फ एक स्टेप कर कर ही अपने आंसर तक पहुंच सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर स्विच करता हूं, और चीज़ें अगर ना क्लियर हों तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां पर क्वेरी क्लियर कर लीजिएगा, हर तरीके से आप लोगों को सहायता कर दी जाएगी। देखिए, if P is equal to nine A, Q is equal to seven A, P is how much percent more than Q. यार सीधी सी बात है, ए यहाँ पर भी कॉमन है, ए यहाँ पर भी कॉमन है, मैं हटा ही देता हूँ ना। मैं ये पूछ लेता हूँ सामने से कि भैया ये जो नौ है वो सात से कितना ज़्यादा है।
P is how much percent, कितना परसेंट ज़्यादा है, सीधी सी बात है दो का हिसाब किताब आता है कि सिर्फ दो ज़्यादा है, कितने पर, सात पर दो ज़्यादा है, तो सौ पर कितना होगा, यही तो हमारा सीधा सा बात होती है ना कि परसेंटेज में निकालना है, तो दो सौ बटा सात आ जाएगा। अगर दो सौ बटा सात करोगे तो आपका कितना आ जाता है, सात दूनी चौदह, छः जीरो, सत्तू अठा छप्पन। जैसे ही आपका इतना हुआ, अट्ठाईस के लिए एक ही ऑप्शन अवेलेबल है, ऑप्शन नंबर बी। आगे के पॉइंट का काम करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है, एक ऑप्शन नज़र आ रहा है उसको क्लिक करो और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखिए, कुछ क्वेश्चंस बिल्कुल ऐसे आए हुए हैं कि हलवा तरीके के, कि आप बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो, इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो और चीज़ें भी बेहतर तरीके से हो सकती हैं। Cost price and selling price of an article are in ratio eleven is to sixteen. देखिए कितना इजी तरीके से ये क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे कि आपका कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस की रेशो दी हुई है हमारी ग्यारह और सोलह, हो गई बात। उसके बाद बोला है if cost price is increase by twenty percent and selling price increase by twenty percent. भैया अगर ये है रेशियो ग्यारह बटे सोलह, मैं इसको प्राइस बना लेता हूँ, एक एक जीरो चिपका देता हूँ। मैं कहता हूँ मेरा कॉस्ट प्राइस था एक सौ दस और सेलिंग प्राइस था एक सौ साठ। कॉस्ट प्राइस मैंने ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिया, यानी कि दस परसेंट की वैल्यू ग्यारह और इसी के अंदर ग्यारह दूनी बाईस, मतलब बाईस रुपया मैंने बढ़ा दिया। अगर मैं बाईस ऐड करता हूँ इसको तो एक तीन और दो, मतलब एक सौ बत्तीस हो गया बीस परसेंट बढ़ने के बाद। अगर मैं सेलिंग प्राइस को भी बीस परसेंट बढ़ाता हूँ, मतलब सोलह सोलह बत्तीस, इसमें मुझे कितने का जंप करना है, थर्टी टू का जंप करना है, यानी कि साठ और तीस नब्बे, एक सौ बानवे बन गया ये। What is the new profit percentage, यार कॉस्ट प्राइस मेरा था एक सौ बत्तीस, सेलिंग प्राइस मेरा है एक सौ बानवे, कितने का डिफरेंस आ गया, ये आ गया जी आपका एक सौ बानवे में से एक सौ बत्तीस आप माइनस कर दो, दो से दो गई जीरो, नौ में से तीन गए छः, साठ रुपये का आपका प्रॉफिट आ गया। लेकिन हमें तो परसेंटेज में चाहिए। साठ रुपये का प्रॉफिट कितने के ऊपर है, एक सौ बत्तीस के ऊपर है, एक सौ बत्तीस के ऊपर साठ रुपये का प्रॉफिट है, तो सौ पर कितने का होगा, हमें सिर्फ इतनी बात निकालनी है, ठीक है। चार से कट कर सकते हो भैया, चार तिया बारह, चार तिया बारह, यहाँ पे चार से कर सकते हो, पंद्रह चौका साठ होता है, ठीक रही बात। तीन से कर सकते हो, ग्यारह तिया तैंतीस, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि पाँच गुना सौ डिवाइडेड बाई ग्यारह, मतलब पाँच सौ डिवाइडेड बाई ग्यारह आपको करना है। ये चार पर जाएगा, चौक चवालीस होता है। आपके पास एक ही ऑप्शन अवेलेबल है जिसमें फोर जा पर जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी। इतना ही करना है आपको, ज़्यादा आगे की कैलकुलेशन पॉइंट वाली डेसिमल वाली मत करो, फंस जाओगे। फंसना क्या है, टाइम खराब कर दोगे, आपका आंसर तो मिल ही रहा है ना, और कैलकुलेशन में भी कहीं पर गड़बड़ नहीं हुई है। इतना ही आपको चीज़ें करनी है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर छः है हमारे पास साधारण ब्याज से, और इसमें बोला गया है कि एक साधारण ब्याज हमें एक, एक मूलधन वैल्यू के ऊपर मिलता है बारह सौ अस्सी रुपये चार साल में, और हमें बताना है कि सेम इंटरेस्ट के हिसाब से और सेम रेट अगर है, मतलब ब्याज की दर सेम है, तो दस साल में कितनी वैल्यू हमें मिलेगी। कितना इजी क्वेश्चन दिया हुआ है भैया, चार साल में आपको बारह सौ अस्सी रुपये का क्या है, ब्याज मिलता है। अगर मैं कहूँ एक साल में कितना मिलेगा तो चार से भाग दे दूंगा, चार तिया बारह, चार दूनी आठ और जीरो की जीरो। हमें बताना है कि दस साल में कितना मिलेगा, तो एक जीरो इधर चिपका दी, एक जीरो इधर चिपका दी, हो गया सवाल। ये ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर। दस साल की वैल्यू आ गई। यूनिटरी मेथड आपको यूज़ करना था, कहीं पर आपका और कुछ लग भी नहीं रहा है यहाँ पे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर स्विच करते हैं, आपका देखते हैं question number seven. Question number seven भी अच्छा क्वेश्चन है भाई। देखो थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे जाए। बोला गया है, ओके ये रिमूव करना है, ठीक है, x is to Y is equal to Y is to Z. Okay, तो यहाँ से हमें एक चीज़ समझ में आती है कि भैया x divided by y is equal to y divided by z है हमारे पास। ओके, हमें वैल्यू निकालनी है x की पावर फोर और y की पावर फोर का रेशियो। X की पावर फोर बनाने के लिए सीधी सी बात है, पहले तो मैं ये कह सकता हूँ कि x बराबर मेरा क्या आ गया, y का स्क्वायर डिवाइडेड बाय z। अगर मुझे यहाँ पर चार करना है x की पावर फोर, क्योंकि मुझे यहाँ पर चाहिए है ना, तो ऑब्वियसली बात है कि इस पूरे को भी मुझे पावर चार करना पड़ेगा। क्या वैल्यू आ गई, y की पावर एट हो जाएगी और z की पावर फोर हो जाएगी। ये तो आ गई जी x four की वैल्यू, x की पावर फोर की वैल्यू। अगर y की पावर फोर की बात की जाए तो y की पावर फोर किधर से निकाल सकता हूँ मैं, इधर से ही निकाल लूँगा चिपका के, ये देखो, क्योंकि ये x की पावर फोर is equal to है y की power eight divided by z की पावर फोर। यहाँ से मुझे इस आठ को चार बना देना है क्योंकि मुझे y की पावर फोर इधर चाहिए। कैसे बनाऊंगा, पावर को डिवाइडेड बाय टू कर दूंगा, इधर भी करूंगा तो मुझे यहाँ पर भी करनी पड़ेगी, ठीक है, और इधर भी करूंगा तो इधर भी करनी पड़ेगी। इसका मतलब y की पावर फोर मेरे पास क्या आ गया, x की power two divided by, okay multiply y, क्योंकि ये इधर जाकर मल्टीप्लाई होगा ना, z की पावर टू। ये मेरे पास वैल्यू आ गई y की पावर फोर की। बस इन्हीं का आपको क्या करना है, डिवीजन में रखना है। कौन कौन सी वैल्यू, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू, इनको आपको अपॉन में रख कर करना है। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आए तो आप डायरेक्ट यहाँ से y की पावर एट जो है ना, y की पावर एट, इसकी वैल्यू डायरेक्ट पुट कर सकते हो। कहाँ से, बस इस z को इधर ले जाकर मल्टीप्लाई कर देना, तो आपके पास यहाँ पर भी x और z वाली चीज़ आ जाएगी और यहाँ पर भी x और z वाली चीज़ है। आपकी कट पिट करने में ईजी हो जाएगा। X square divided by z square आपको आंसर मिलेगा। ओके, I hope आप समझ पाए होंगे, ठीक है। और ऑब्वियस है कोई इतनी ज़्यादा दिक्कत वाली चीज़ भी नहीं थी और सोल्यूशन भी बिल्कुल साफ था।
क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट बोला गया है अब बस कवर अ डिस्टेंस, एक बस है जो कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ऑफ थर्टी kilometre, तीस किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है छत्तीस मिनट में। यहाँ पर ये दिया हुआ है तीस किलोमीटर का डिस्टेंस छत्तीस मिनट में। अगर उसकी स्पीड डिक्रीज कर दी जाए, कम कर दी जाए किलोमीटर पर आवर से, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मिनट की बात की गई है, यहाँ पर आवर्स की बात की गई है, ठीक है, तो वो सेम डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लगेगी। यार एक सीधी सी बात सोच कर देखो कि छत्तीस मिनट के अंदर आपका रास्ता चला जाता है कितना, तीस किलोमीटर का। मैं इसको क्या करता हूँ, छः से डिवाइड कर देता हूँ। छः मिनट के अंदर रास्ता चला जाएगा कितना, पाँच किलोमीटर का। एक एक जीरो चिपका देता हूँ, कह सकता हूँ कि साठ मिनट में पचास किलोमीटर चल रहा है, और साठ किलो, साठ मिनट का मतलब एक घंटा होता है, मतलब एक घंटे में पचास किलोमीटर, पचास किलोमीटर पर आवर की क्या आ गई, स्पीड आ गई। ओके, अब हमें क्या करना है कि दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड डिक्रीज करनी है, यानी कि हमें किससे चलाना है, चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलानी है गाड़ी। और कितना डिस्टेंस कवर करना है, तीस किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना है चालीस की स्पीड से। ये मैंने जीरो से जीरो उड़ा दिया, और क्योंकि ये मेरा टाइम आया ना, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, क्या आया, टाइम की वैल्यू है। चार की वैल्यू अगर साठ है, यानी कि साठ मिनट है, तो तीन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पैंतालीस मिनट, क्योंकि एक की चार की वैल्यू साठ, एक की वैल्यू पंद्रह, तो तीस की वैल्यू पैंतालीस, तो पैंतालीस मिनट ही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, इसलिए आगे बढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहाँ से दिखाई दे रहा है, ग्राफ से दिखाई दे रहा है। ठीक है जी, ग्राफ से है तो ये देखिएगा, अरे यही तो हटाना था इतनी देर से, चलिए ऐसे हटेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है ये, और इसमें पूछा क्या गया है मैं वो वैल्यू देख लेता हूँ। I hope आपको दिखाई भी दे रहा होगा। ओके, इसमें J one minus J two, mostly papers के अंदर यही चीज़ आई थी कि J one minus J two की क्या वैल्यू है। देखिए जे वन क्या बोला है, value of sum of discount on article C and D. ठीक है, हमें सम किसका, डिस्काउंट का सम, कौन से आर्टिकल, सी एंड डी, ये वही सी है और ये डी है। ठीक है, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस, अगर मार्क प्राइस मेरा चार सौ पचास है और चार सौ पच्चीस में चीज़ बेच दी, इसका मतलब डिस्काउंट कितने रुपए का हो गया, पच्चीस रुपये का डिस्काउंट। अगर बात करता हूँ डी वाले वैल्यू की कि भाई तीन सौ बासठ रुपये तो मार्क प्राइस था और बेच दिया तीन सौ अठारह रुपये में, तो यहाँ पर ये डिस्काउंट कितने का कर दिया इसने, चवालीस रुपये का डिस्काउंट। यहाँ पर क्या बोला है, सम की बात की गई है जे वन के लिए, तो इन दोनों का अगर मैं सम करूँगा तो कितनी वैल्यू आ गई, सिक्सटी नाइन आ गई। एक तो बात इतनी हो गई। उसके बाद क्या बोला है, वैल्यू ऑफ डिफरेंस। अब यहाँ पर हमें सम नहीं निकालना, डिफरेंस निकालना है। Discount on article D and E. भाई डी के लिए तो हमें पता ही है कि कितने का डिस्काउंट है, चवालीस रुपये का डिस्काउंट है ये डी वाला। तो ई के लिए बात कर लेते हैं। ई के लिए भाई चार सौ पैंतीस रुपये तो मार्क प्राइस था और चार सौ बीस में बेचा, पंद्रह रुपये का क्या है, डिस्काउंट है। लेकिन हमें इनका डिफरेंस निकालना है। चवालीस में से अगर मैं पंद्रह को माइनस कर दूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, उनतीस मिलेगा। ठीक रही बात, ये तो आ गया डिफरेंस और ये आ गया सम। अब इनका क्या निकालना है, J one minus J two. ये जे वन है, ये जे टू है। अगर मैं इसमें से माइनस करूंगा तो नौ में से नौ गए जीरो, छः में से दो गए चार, चालीस आपका आंसर होना चाहिए। एक बार मैं क्रॉस वेरीफाई कर देता हूँ, ठीक है, देख लीजिएगा।
क्या होना चाहिए? चालीस आंसर। ये देखिए ऑप्शन नंबर सी आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, यही आपका आंसर है। ठीक है, आंसर नहीं आंसर, ओके, क्योंकि अगर किसी भी वर्ड के अंदर वोवेल आता है और उसके बाद कॉन्सोनेंट साउंड आती है तो वो आपकी साइलेंट में चली जाती है। ठीक है जी, ये फेनोटिक्स का रूल है। तो लेकिन ये है बोलचाल की भाषा में कई बार चीज़ें निकल भी जाती हैं, तो उनका इतना बुरा मत माना कीजिए। If the difference between two number is seventy five percent of their sum, <laughs> देखिएगा ये ना देखने में मुश्किल लगता है लेकिन होता नहीं है। इसने क्या बोला है कि सेवेंटी फाइव परसेंट सम का है, इसका मतलब डिफरेंस हम कह सकते हैं कि भाई ए माइनस बी हमें बोला गया है। सेवेंटी फाइव परसेंट की रेशियो क्या होती है, थ्री is to four. ये क्या है, ए प्लस बी, यही तो बोल रहा है क्वेश्चन में। What is the ratio of larger number and smaller number. भाई इस चार को मैं इधर गुना कर लूँगा, तीन अंदर हो ही रहा है, तो मैं कह सकता हूँ कि चार ए माइनस चार बी बराबर three A plus three B. A की वैल्यू एक साइड कर लेता हूँ तो इधर आकर ये उठेगा इधर को, तो ये माइनस हो जाएगा, मतलब one A is equal to ये इधर जाकर प्लस हो जाएगा, मतलब seven B. A upon B is equal to seven upon A का आ गया। बस यही आपको करना था, ऑप्शन नंबर बी आंसर। ठीक है जी, चलिए I hope आप समझ पाए होंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह थोड़ा सा टाइम टेकिंग वाला आप कह सकते हो कि भाई ठीक है, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, चीज़ें समझनी पड़ेंगी, स्टेटमेंट पढ़नी पड़ेंगी, लेकिन टफ बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है वो मैं बता देता हूँ। बोला कि बोट ट्रैवल कर रही है चौरासी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में, डाउन स्ट्रीम बोले तो एक्स प्लस वाई की स्पीड से, बयालीस किलोमीटर कर रही है अप स्ट्रीम मतलब एक्स माइनस वाई की स्पीड से। If the speed of boat and speed of stream दिया हुआ है, मतलब ये छः एक्स की वैल्यू है और दो वाई की वैल्यू है, मतलब चौरासी किलोमीटर छः और दो आठ की स्पीड से चल रही है और बयालीस किलोमीटर किसकी स्पीड से चल रही है, छः में से दो जाएंगे चार की स्पीड से चल रही है, है ना। तो इसने बोला है कि टोटल टाइम टेकन बीस घंटे का है। अच्छा भाई लगा लेते हैं हिसाब, ये चौरासी है और आठ की स्पीड से चल रहा है तो ये टाइम निकल गया। ये बयालीस किलोमीटर चल रही है और चार की स्पीड से चल रही है। भाई देखो आठ ढाई अस्सी होता है ना, तो ये टेन पॉइंट समथिंग आएगा। उसके बाद चार ढाई चालीस होता है और पॉइंट पाँच, इसका मतलब ये दस और दस बीस तो ये हो गए, पाँच ये हो गए, मतलब साढ़े बीस तो इधर ही बन रहे हैं, और यहाँ का पॉइंट तो मैंने अभी कंसिडर नहीं किया। इसका मतलब बीस से क्रॉस कर रहा है, बीस से क्रॉस कर रहा है, इसका मतलब पहला तो ये स्टेटमेंट आपकी हो गई गलत। ठीक है, उसके बाद आते हैं सेकंड स्टेटमेंट के ऊपर। सेकंड स्टेटमेंट में बोला है लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म is बारह सौ मीटर और छः सौ मीटर क्या है, लंबी ट्रेन है, वो तीस सेकंड में क्रॉस करती है कंप्लीट को, तो उसकी स्पीड चौवन किलोमीटर पर आवर है क्या, हमें ये बतानी है। बारह सौ मीटर तो है प्लेटफॉर्म और छः सौ मीटर ये, मतलब बारह और छः आठ अठारह, मतलब आपका अठारह सौ मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करती है ट्रेन कितनी देर में, तीस सेकंड में। आप कह सकते हो ना सीधी सीधी सी बात। एक मोटे मोटे तौर पर बात की जाए तो मैं मतलब मुझे नहीं लगता ये जीरो से जीरो तीन छः अठारह साठ की वैल्यू एक हिसाब से आ रही है और छः के मल्टीपल में जा रही है। तो चौवन वाली चीज़ तो आप देखिए किलोमीटर की बात की जा रही है, किलोमीटर की अगर मैं एक नॉर्मल सी चीज़ होती हूँ कि भाई एक सेकंड के लिए अगर मैं कहूँ तो भाई ये साठ मीटर, उसके बाद छत्तीस सौ सेकंड मतलब एक घंटे के लिए निकालूँ तो कितना हो जाएगा, मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पर गुना छत्तीस सौ करना पड़ेगा।
तो छः छः छत्तीस का छः का छत्तीस अठारह इक्कीस, मतलब ये आ जाएगा आपका 216, मतलब 216 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आ रही है एक तरीके से। मैंने कहीं गलती कर दी है, लेकिन फिर भी, लेकिन 54 तो तब भी नहीं आ रहा, इसका मतलब आपकी दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। ठीक है, आपको बस ये कंसेप्ट अपने याद रखने हैं और अप्लाई करते हुए चलना है, जस्टिफाई करना है अपनी गिवन स्टेटमेंट्स को। क्वेश्चन नंबर 12 देखिएगा, ये इजी होता है क्वेश्चन, लेकिन डेसिमल के चक्कर में लोग फंस जाते हैं। कैसे फंसते हैं? आपको ये जो अंदर वाला रूट देखिए पहले, इसका मतलब होता है कि पावर वन बाई टू हो जाना। पावर वन बाई टू में हम जब ये निकालते हैं तो दो के पेयर बनाते हैं, तो सीधी सी बात है, एक जीरो तो यहाँ से निकल आएगी, एक जीरो यहाँ से निकल आएगी, और सत्तर सत्ता उनचास होता है, तो ये सात और पॉइंट एज it is. एक तो ये वैल्यू आ गई, उसके बाद इसके साथ में प्लस क्या की जा रही है, ये वैल्यू प्लस की जा रही है, और अब क्या बन रहा है, रूट थ्री। अब जैसे यहाँ पर रूट, ये जो अंडर रूट थ्री है, इसका मतलब होता है पावर वन बाई थ्री हो जाना। अब हम तीन तीन के पेयर बनाएंगे, लेकिन हम पहले इसको ऐड तो कर दें। जैसे ही हम इसको ऐड करेंगे हमें मिलेगा पॉइंट ज़ीरो टू सेवन। ठीक रही बात। अब तीन का पेयर बना, तो मतलब पेयर तो दो का ही होता है, मतलब तीन हमने डिजिट को कंबाइंड किया, तो यहाँ से मुझे पता चला कि ये सत्ताईस तो क्या होता है, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस। ठीक है, तो पॉइंट थ्री आपका आंसर आ जाएगा कि पॉइंट तो एज it is हो गया, और ये सत्ताईस अपने आप में क्या है, ये तीन का मतलब क्यूब होता है। ठीक, तो यहाँ से आपको आंसर ये मिल गया। कुछ भी गलती नहीं है क्वेश्चन में, बिल्कुल ओके क्वेश्चन है और इसी तरीके से किया जाएगा। आगे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा। कुछ कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से दी हुई हैं और इजी दी हुई हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत टफ है, बिल्कुल भी नहीं है। Six time of volume of sphere is this centimetre, what will be the ten time of the radius. ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर वॉल्यूम का, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर की बात की गई है और यहाँ पर सिर्फ रेडियस की बात की गई है। भैया सिक्स टाइम किसका, volume of sphere, volume of sphere बोले तो four by three pi r cube, यानी कि चार बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना आर क्यूब बराबर है किसके, ये वाली जो वैल्यू है टू नाइन वन ज़ीरो सिक्स। ठीक है जी, यहाँ से आप आर क्यूब निकाल सकते हो बहुत इजीली। कि कैसे निकालना है मैं आपको बता देता हूँ। इस छः से पहले तो आप कट कर सकते हो यहाँ पे, क्योंकि आप यूनिट डिजिट पर भी छः देख रहे हो और हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए कट ही कर लेते हैं पहले। छः चौक चौबीस, ओके, उसके बाद पाँच एक बता, पाँच और एक बचा, छः अट्ठे अड़तालीस, तीन जीरो छः पंजा तीस और छः कम छः, ये इतनी वैल्यू आ गई। उसके बाद आप कट कर भी सकते हो ग्यारह, चलो ये यहाँ से कट लेते हैं, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है, और ग्यारह चौक चवालीस, चार पाँच, ग्यारह चौक चवालीस, ग्यारह एकम ग्यारह। आपको चार सौ इकतालीस देखते ही माइंड में ये क्लिक होना चाहिए कि ये इक्कीस का स्क्वायर होता है। ठीक है जी, इतनी बात बस आपको समझ में आनी चाहिए। मैं आगे की वैल्यू लिखता हूँ। आर क्यूब बराबर कितना आ गया, चार सौ इकतालीस तो ये ऊपर बच गया, गुना में ये आपका सात और तीन वापस से ऊपर जाएगा, ये सात ये तीन, और डिनोमिनेटर में ये वैल्यू बचेगी चार, ठीक है। अब ये देखिए सात गुना तीन और ये इक्कीस गुना इक्कीस, ठीक है, और इक्कीस गुना इक्कीस भी अपने आप में क्या होता है, सात गुना तीन, यानी कि सात गुना तीन, सात गुना तीन और सात गुना तीन। क्यूब के लिए हमें इन तीनों में से एक वैल्यू बाहर निकाल लेनी है, मतलब एक सात गुना तीन तो हमारा ये बाहर आ गया। और डिवाइड में क्या है, चार दिया हुआ है, लेकिन इसका भी तो हमें कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। लेकिन क्या ये सिर्फ चार बचा है, ऊपर कुछ होच पोच तो नहीं हुआ है? मैं एक बार देख लेता हूँ बस। यहाँ पर ये दो है, ठीक है, ये दो है और ये चार, इसका मतलब ये गुना में दो भी यहाँ पर मुझे लिखना था। चार को मैं लिख सकता हूँ दो गुना दो, यानी कि ये तीन की कंप्लीट बन गई, डिवाइडेड में मतलब दो बाहर आ जाएगा। सात या इक्कीस डिवाइडेड बाय दो बराबर दस पॉइंट पाँच, ये वैल्यू आ गई दस पॉइंट पाँच। हमें बताना था टाइम टेन टाइम्स, मतलब इस दस पॉइंट पाँच को अगर मैं दस से गुना कर देता हूँ, ठीक है, ये क्यों नहीं जा रहा भाई स्क्रीन से, तो मुझे क्या मिलेगा वन ज़ीरो फाइव, यानी कि एक सौ पाँच मुझे मिलेगा, और एक सौ पाँच ये रहा आपका ऑप्शन नंबर ए। ये मैंने कंप्लीट Solution आपको बता दिया और तरीके से बता दिया। अगर यहाँ पर स्क्रीन पर होच पोच लग रहा है तो आप सुनते हुए चीज़ों को करते हुए चलिए, ठीक है। स्टार्ट करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या बोला गया है, ज़्यादा मतलब इजी क्वेश्चन लग रहा है ये भी। Okay, A is to B दिया हुआ है टू इज टू थ्री। अच्छा, बी को हम डायरेक्ट पुट करते हैं, बी स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, क्योंकि दो है, ओके सॉरी नौ हो जाएगा, नौ। मैं इसको हटाता हूँ एक बार, क्योंकि बी के लिए वैल्यू है तीन और ए के लिए है दो, तो ये हो जाएगा नौ जमा दो दूनी चार और दूनी आठ, ठीक है जी, इज टू, और ये कितना आ गया सेवनटीन आ गया। और सेवनटीन आप देखोगे एक ही ऑप्शन मिलेगा, तो ये वाली वैल्यू तो आपको डायरेक्ट मिल गई। आगे का करो या ना करो डिपेंड है आपके ऊपर, बाकी करके वेरीफाई कर सकते हो। तीन तिया नौ माइनस आठ एक बन जाएगा, तो ये सेवनटीन इज टू वन आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। मेरे हिसाब से चीज़ें ठीक ठाक चल रही हैं और I hope आपको भी पसंद आ रही होंगी। आए तो पसंद, ठीक है जी, लाइक कर दीजिएगा, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो शेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए देखिए ये वही चीज़ है जैसे पिछले क्वेश्चन में थी। अच्छा, ए माइनस बी अगर मैं करूँगा तो कितना आएगा, मुझे मिलेगा ग्यारह में से नौ गए दो मिलेगा, और ग्यारह जमा नौ मिल, कितना मिलेगा बीस मिलेगा। इससे कट करूँगा कितना आ जाएगा एक बटा दस आ जाएगा। यही आंसर है। ये मुँह जबानी वाले क्वेश्चन थे इसके पेपर में, और काफ़ी क्वेश्चन है, कुछ एक क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिएगा, ten man can do a work in fifteen days. भाई दस लोग हैं जो कि पंद्रह दिन में काम कर सकते हैं अगर वो डेली चार घंटे काम करें तो। आफ्टर फाइव डेज, पाँच दिन के बाद चार आदमी काम छोड़कर चले जाते हैं, रिमेनिंग वर्क कितने दिन में कंप्लीट होगा। अच्छा एक बात सोचिएगा थोड़ा सा यार, रिमेनिंग वर्क क्या है पहले तो वो देखो भैया, दस आदमी काम कर रहे थे, ठीक है, पाँच दिन तक तो ऑब्वियस सी बात है कि काम किया ही है ना, इसका मतलब दस दिन का काम पेंडिंग है और चार घंटे लगातार काम हो ही रहा, करना ही था। तो ये एक मतलब आपका बेसिक सिनेरियो बन गया। बेसिक सिनेरियो किस चीज़ का बन गया कि पहले आपके कितने लोग थे, टोटल दस लोग काम कर रहे थे यहाँ पर। सुनिएगा मेरी बात को ठीक से कि दस लोग काम कर रहे थे और उन दस लोगों का काम पंद्रह दिन पहले वो काम कर रहे थे तो काम चार घंटे डेली के हिसाब से कंप्लीट हो रहा था। अब वो पाँच जने, पाँच दिन का काम तो हो ही चुका है ना, पाँच दिन का काम इन्हीं लोगों ने तो किया हुआ इसी हिसाब से, तो इन्हीं लोगों के हिसाब से बचा हुआ काम भी तो दस दिन का ही बच गया होगा और चार घंटे डेली वो काम ही करते थे, तो दस गुना दस गुना चार हमारे पास टोटल वर्क बचा हुआ आ गया। ये किसके हिसाब से करना है हमें, ये एम डी एच मसाले वाला क्वेश्चन है, एम डी एच, ठीक है। अगर चार लोग छोड़कर चले गए तो दस में से छः बच गए, दिन हमें निकालने हैं और वो अभी भी एक दिन में चार घंटे काम कर रहे हैं, इधर भी एक काम कंप्लीट हो रहा है और इधर भी एक काम कंप्लीट हो रहा है। ये छः से, ओके चलिए छः से भी चार से कर लेते हैं, पहले इस चार से तो ये चार गया, उसके बाद छः से कट करता हूँ। अच्छा ये छोड़ो, ये दस दाएँ सौ है, ये छः है भैया, सौ डिवाइडेड बाय मैं छः करूँगा, दो से कट करूँगा, दो तिया छः और पचास, ये पचास बटा तीन मेरा आंसर आ गया, ये रहा ऑप्शन नंबर सी। सिर्फ आपको स्टार्टिंग वाली चीज़ समझनी है कि इनिशियली दस लोग काम कर रहे थे, पंद्रह दिन तक काम कर रहे थे, डेली चार घंटे काम कर रहे थे, लेकिन अब जब ऑलरेडी यहाँ पर पाँच दिन काम किया जा चुका है तो जो बचा हुआ काम है वो भी तो इन्हीं लोगों का है, जो कि दस लोग काम करेंगे, दस दिन तक काम करेंगे और हर दिन चार घंटे काम करेंगे। तो ये टोटल वर्क है जो कि किन को करना है। अब दस में से चार लोग चले गए, छः बच गए, दिन हमें निकालना ही है और चार घंटे ही काम किया जा रहा है प्रतिदिन, ठीक है जी। इनको हमें इक्वल पुट करना है तो पचास बटा तीन हमारा आंसर। आशा करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। ये भी स्टेटमेंट दी हुई है, चलो मैं इस क्वेश्चन को स्किप कर रहा हूँ, उसका रीज़न है, रीज़न ये है कि यहाँ पर बात की गई है परसेंटेज की, ऊपर से आपको वैल्यूज़ दी हुई है डेसिमल में, तो ऐसे क्वेश्चन को आप भी पेपर के अंदर स्किप कर सकते हो। अगर वापस आकर आप घूमना चाहो अपने सेक्शन में तो आप घूम सकते हो, अदरवाइज कोई ज़रूरत है नहीं, इच्छा है आपकी, बाकी क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के हिसाब से आप अपने तरीके से चीज़ कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर एटीन में यहाँ पर कैलकुलेट करूँगा, देखिएगा, क्योंकि होता है कि एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन तो आपको ऐसे मिलेंगे ही मिलेंगे पेपर में जो थोड़ा सा टाइम टेकिंग वाले भी होंगे और फंसाने वाले भी होंगे, तो उन चीज़ों से बचना है। यहाँ पर C one, C two, C three, C four, C five, C six अलग अलग तरीके की चीज़ें दी हुई हैं। मैं क्वेश्चन भी आता हूँ कि कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत है। स्टेटमेंट नंबर वन की बात की जाए तो यहाँ पर बोला गया है कि ratio of price of C one in C T X, मतलब ये तीन पॉइंट पाँच, ठीक है जी। C four in C T Z, ये है भाई सी फोर और ये है जेड, मतलब तीन। क्या इनकी रेशो छः इज टू सात है? भैया देख लेते हैं, रेशो डेसिमल से डेसिमल गया, पाँच सत्ता पैंतीस और पाँच छः तीस, सात is to छः की रेशो है, यहाँ पर छः is to सात लिखा है, तो पहली स्टेटमेंट तो हो गई गलत। तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और ये लिख देता हूँ कि पहली स्टेटमेंट जो है वो मान्य नहीं है, वो गलत हो गई। दूसरी स्टेटमेंट बोला गया है सी वन एक्स के लिए और सी फोर जेड के लिए क्या सात is to छः, जी हाँ बिल्कुल, अभी अभी तो किया हमने थ्री पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट जीरो क्या आ रही है, पाँच सत्ता पैंतीस और पाँच छः तीस, सात is to छः की वैल्यू आ रही है, तो ये बिल्कुल ठीक है सेकंड स्टेटमेंट। एक बार ऑप्शन पर नज़र डालिएगा, यहाँ पर क्लियरली चीज़ें दी हुई हैं कुछ। देखिए बोला गया है कि आपके पास ऑप्शन जो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट आई है, तो यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट एक ही जगह करेक्ट दी हुई है जिसमें बोथ टू के साथ ऐड किया गया है। इसका मतलब आपकी जो थर्ड स्टेटमेंट है ना वो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी करेक्ट होगी। आप कैलकुलेट उसको करो या मत करो, लेकिन आपका आंसर बिल्कुल यही आएगा। मतलब थर्ड स्टेटमेंट भी आपकी जस्टिफाई कर रही होगी और करेक्ट होगी, क्योंकि बाकी जगह कहीं पर भी ऑप्शन नंबर टू की अवेलेबिलिटी ही नहीं है, करेक्ट में तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, इसी तरीके से आपको चीज़ें भी देखनी है, ऑप्शंस को भी साथ साथ देखते हुए चलना है ताकि आप चीज़ों को क्लियर कर पाओ, जस्टिफाई कर पाओ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिएगा, क्या बोला है। अच्छा, the highest common factor of two number is two fifth. ठीक है जी, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, अगर मैं इस चीज़ को मतलब नोटिस करूँ ही ना कि ये क्या चीज़ दी हुई है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या जो भी चीज़ यहाँ लिखी हुई है, मैं सीधा सीधा लिखता हूँ कि भाई एच सी एफ जो दिया हुआ है ना वो दिया हुआ है two by fifth of L C M, यही है ना। इसका मतलब क्या मैं ये कह सकता हूँ कि एच सी एफ और इस एच सी एफ को मैं इधर से कट कर दूँ तो इधर ले आता हूँ ना इसको, तो इनकी वैल्यू क्या हो गई, एच सी एफ दो है, एल सी एम पाँच है। इतनी बात समझ में आई? अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो आपका क्वेश्चन हो गया, क्योंकि इसने आगे बोला है the product of two number is one six nine zero, what is the highest common factor. मतलब हमें ये चीज़ बतानी है। आप एक बात बताइए, आपको एक रूल पता है या नहीं नंबर सिस्टम का, बता देता हूँ। जो ए और बी अगर मैं मान लेता हूँ मेरे दो नंबर हैं, उनका मल्टीप्लिकेशन बराबर होता है H C F into L C M. ठीक है जी, बस ये इसी के बेस्ड क्वेश्चन दिया हुआ है। ए और बी का प्रोडक्ट हमें यहाँ पर दिया हुआ है one six nine zero, one six nine zero. ठीक है जी, और L C M H C F अगर मैं रेशो के हिसाब से करूँ तो कितना आ रहा है मेरा, पाँच गुना दो, मतलब दस बन रहा है रेशो के हिसाब से। ध्यान दीजिएगा रेशो, मैं आपको ये एग्जैक्ट वैल्यू है, ये रेशो है, इसको दस, इस जीरो से अगर मैं ये जीरो बाई चांस कट कर भी देता हूँ तो ये वन सिक्स नाइन बचा, और वन सिक्स नाइन आपको पता है कि तेरह गुना तेरह होता है। इसका मतलब आपकी जो भी वैल्यू होगी वो तेरह का मल्टीपल होगी आंसर में। ठीक है, तेरह दूनी छब्बीस और तेरह पंजे पैंसठ। अब आप कहोगे जी आपने पैंसठ क्यों नहीं लगाया आंसर, आपने छब्बीस ही क्यों लगाया? क्योंकि दोस्त हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमेशा लीस्ट नंबर होता है जो कि मल्टीपल टाइम रिपीट होता है। अगर मैं आपको बोलता हूं कि पाँच गुना सात गुना तीन में एच सी एफ क्या है, तो आप मुझे क्या आंसर करोगे? आप कहोगे जो इसका एच सी एफ वन है, ठीक है, क्योंकि पाँच गुना एक पाँच, पाँच सात गुना एक सात और तीन गुना एक तीन, तो इनके बीच अगर कोई एक कॉमन नंबर है ना वो एक ही है। आई बात समझ में? इसका मतलब एच सी एफ यहाँ पर क्या आ गया आपका, एक आ गया। इसीलिए जो स्मॉलेस्ट नंबर होगा वही आपका एच सी एफ का आंसर होगा, ठीक है। आई होप आप ये कंसेप्ट समझ पाए हों, क्योंकि इन्हीं तरीकों की ज़रूरत होती है।
क्वेश्चन नंबर बीस आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। आई होप आपको चीज़ें पसंद आ रही होंगी और अगर चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो भी न्यू व्यूअर्स हों। देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सोल्यूशन, ये एक हमें एक्सप्रेशन दिया हुआ है, इसकी हमें वैल्यू बतानी है कि क्या रहेगी और ये किससे एक्चुअली में कंप्लीटली डिविजिबल किससे है, ये वैल्यू हमें ये बताना है। अगर मैं सात की पावर उनतीस को कॉमन ले लेता हूँ तो अंदर बचेगा वन माइनस सेवन की पावर वन माइनस सेवन की पावर टू प्लस सेवन की पावर थ्री, ठीक है जी। अब इस एक्सप्रेशन को आप सोल्व कर लीजिए, ये तो आ गया one minus seven minus forty nine and plus seven का क्यूब कितना होता है भाई, थ्री फोर्टी थ्री, ठीक है। ये चीज़ें तो आपको याद करनी ही पड़ेंगी। उसके बाद मैं नेगेटिव वाली को एक साथ कर लेता हूँ, उनचास और सात कितने होते हैं, ये तो आ गया माइनस का फिफ्टी सिक्स, ठीक है। इन दोनों को ऐड करता हूँ तो ये आ जाएगा पॉजिटिव का थ्री फोर्टी फोर। अगर मैं इसको सोल्व करता हूँ तो ये कितना आ जाएगा, तीन सौ चौवालीस में से छप्पन माइनस कर लें तो चौवालीस तो डायरेक्ट हो गया, बचे बारह, मतलब बारह और घटा दूंगा तो दो सौ अठासी आ गया, ठीक है। और कहने का मतलब आपको जो एक एक्सप्रेशन का सोल्यूशन मिला वो क्या मिला, सात सौ उनतीस गुना में दो सौ अठासी, ठीक है जी। और अब आप खुद सोचिए कि अगर ये एक्सप्रेशन कंप्लीटली डिविजिबल होगा और सात की पावर उनतीस और दो की दो अठासी मतलब दो सौ अठासी इस कंप्लीट एक्सप्रेशन के फैक्टर्स हैं, तो इसका मतलब दो सौ अठासी से ये कंप्लीट डिवाइड होगा ही होगा। और दो सौ अठासी अपने आप में क्या होता है, बहत्तर गुना चार। अगर मैं ऑप्शंस के हिसाब से जाऊँ तो ये रहा ऑप्शन, इसका मतलब बहत्तर भी इसका फैक्टर है, ठीक है, क्योंकि मैंने टू एटी एट को डिवाइड कर दिया किसमें, सेवेंटी टू इंटू फोर में, इसका मतलब सेवेंटी टू भी इसका फैक्टर है। अगर सेवेंटी टू इसका फैक्टर है तो ये कंप्लीट एक्सप्रेशन सेवेंटी टू से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा। इस तरीके के क्वेश्चन मैंने सॉल्यूशंस में कराए हुए हैं पीछे भी, और T.N college का जो मैंने मैथ्स का सोल्यूशन दिया हुआ है कंप्लीट आपका अर्थमेटिक का फिफ्टी फोर वीडियोज़ में, वहाँ पर भी चीज़ें कराई हुई हैं, सिखाई हुई हैं, वहाँ पर भी देख लीजिएगा। आई होप चीज़ें बेहतर रही हों और जल्दी ही ये वीडियो मैं अपलोड कर देता हूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा, बाय बाय, टेक केयर।